नमस्कार श्वागत करता है आप सभी का एक बार फिर से संद्या कमपेटर के यूटूब प्लेटपॉर्म पर देखे प्रेंट्स आरिशार्टी मुख्य एक्जाम आप सभी को याद 31 जुलाई को होने वाला है तो फ्रेंट्स आपके समक्स मात्र एक से दो दिन का समय है आज से ही प्रेंट्स आप जूट जाएए इस बैतरीन प्लेटपॉर्म के साथ में क्य attorneys इस सब प्लेटपॉर्म के माधियम से आपको सभी वो किशन बताय जा रहे हैं जो आपके exam के हिसाब से every time friends 100% सही साबित होते हैं दो परेंटस बढ़ेंगे पहले किशन की और उससे पहले ask आज मैं आपसे एक request करता हूँ कि इस सेशन को ज्यादा से जाना मत्रा में शेयर करें और आने वाले जितने भी एक्सप्रेस क्लास हैं उन सभी क्लासेज को अविश्य देखें फ्रेंट्स आपको किये वादे के अनुशार आज हमने फ्रेंट्स सभी संपून सोलार सेप्टर को आज करवाने की कोशिश किये तो फ्रेंट्स आई हॉफ आप सभी कोई को किसिशन कापी पसंद आया होगा बढ़एंगे पहले क्योशन की Question No.1 आपकी स्क्रिंट के सामने उससे पहले मैं आपको बोल देता हो अब गर आप Instagram से जूड़ना चाहते है संध्या.computer.classes पर विजिट करें और संध्या.computer.classes टेलिग्राम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पहला Question आपकी स्क्रिंट के सामक्स सभी त्यान देंगे बताने की कोशिच करेंगे क्या होगा इसका correct answer पहला Question आपकी स्क्रिंट के सामने सभी त्यान देंगे I hope आप सभी को ये Question आ रहा होगा Question में पूचा गया है most part क्या है? बहुत ही easy question है Microsoft PowerPoint से बनने वाला most important question क्या सकते है option A पे लिखा हुआ है slide को बढ़ाने का तरीका option B पे लिखा हुआ है एक slide के उपर जो items होती है उनको move करने की विदी है option C animation effect है या option D उप्रोक्त सभी तो ये question कई बार आपकी exam में बन गया है आप सभी को याद रखना है एक question आपको हूब हूब देखने को मिल सकता है इसलिए friends मैं मेरी और से comment करता हूँ आप भी अपने और से friends comment करके बताएंगे क्या होगा इसका correct answer देखे friends option B यहाँ पे क्या हो जाएगा एक correct answer हो जाएगा एक slide को items पर move करने की विदी कह सकता है किसको motion बात को next बढ़ेंगे आगे वाले question के और आप सभी student को ध्यान जेना है friends सभी student इन question को सभी से पढ़ेंगे और इनका answer जने की कोशिश करेंगे friends अंतमया यह भी आप comment करके अविश्य बताना कि आप इस model पर से कितने question correct कर पा रहे है question number two आपकी screen के सामने question के अंदर पूचा गया है worksheet पर question का आप important है सभी को याद रखना है जो worksheet होती है worksheet में row तथा column title को hold करने हेतु ताकि जब worksheet को scroll किया जाए तो वे scroll ना हो निमने मैंसे किसका उप्योग लिया जाता है आप सभी को लग सकता है question आपके सामने repeat हो रहे है अभी प्रेंट से आपका revision type की class सल रही है आप सभी के समथ वो के वो question भी कोई कोई आज सकता है जो आपके exam में बिलकुल आपको देखने को मिलने की पूरी संभावना है तो यहाँ पे इसकी बात हो रही है Excel के अंदर किसी row और title को एक जगे पे hold करना ताकि जब भी आप स्क्रॉल करें वाइ स्क्रॉल ना हो option A freeze pen command option B freeze pen unfreeze command option C split command option D in वे से कोई नहीं तो आप सभी को याद रखना है इसका correct answer क्या हो जाएगा freeze pen command हो जाएगा क्या हो जाएगा freeze pen command इसका बिल्कुल ही correct answer हो जाएगा next आगे वाला question आप सभी की स्क्रॉल के सामने है सभी स्क्रॉल कमेंट करेंगे कि इसका answer क्या होगा question number 3 के अंदर क्या पूचा गया है Microsoft Excel 2010 में Chinese cell से 61 साट बनाने के लिए keyboard की किस shortcut कुणजी का परियोग किया जाता है मैंने आज भी class के अंदर आपको बताया था इन question को आप याद करके जाना ताकि exam में ये फ्रेंट्स आपको 100% हूब हूँ देखने को मिल सकते हैं ये फ्रेंट्स कई बार exam में परियोग करते हुए एक चार्ट बना सकते हैं तो option A पर लिखा हुआ है F3 option B पर लिखा हुआ F11 option C पर लिखा हुआ है F5 और option D पर लिखा हुआ है F7 तो आप सभी को याद रखना है इसका जो correct answer क्या हो जाएगा F11 हो जाएगा F11 से क्या होता है ये मेरे friends new chart बनाने की sort कर कीज़े क्या होती है new chart बनाने के लिए आप F11 की जोती है इसका उप्योग कर सकता है F3 ये मेरे friends आपको याद रखना है जो search box होता है search menu होता है इस search menu को आप इसके द्वारा open कर सकता है तो ये इसका हो जाएगा F5 F5 आप सभी को याद होगा refresh करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और power point में slide show करने के लिए भी किया जा सकता है ये जो F7 होता है ये आप सभी को already मेरे क्याल चे आता होगा जो spelling जो error होती है spelling error होती है उसको देखने के लिए F7 का उपयोग किया जाता है I hope आप सभी को इन कीज के बारे में समझवा आया होगा ये question सभी के सभी important आपके exam के लिए हो सकते है आगे वाला question आप सभी की screen के सामने question number 4 बताने की कोशिच करेंगे मेरे friends से क्या होगा इसका correct answer देखे friends option question के अंदर क्या पूचा गया है खाली जग नेटरक या इंटरनेट के माध्यम से आपके computer तक पहूस प्राप्त करने के लिए hackers या दूरभावना पून्स दॉक्टर को रोकने में कौन मदद कर सकता है ये friends जो computer cyber सुरक्सा है computer cyber सुरक्सा वाले topics question उठाया गया है आप सभी को याद रखना है question आपकी exam में बिल्कुल देखने को मिल सकता है तो इस question का answer क्या होगा सभी student बताने की कोशिश करेंगे यहाँ पे बिल्कुल option A पे लिका हुआ फाइर वाल option B पे लिका हुआ एंटिवायरस option C पे लिका हुआ है control panel option D पे लिका हुआ है इन मेंसे कोई नहीं तो मैं आपको बताने की बात यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ आप भी comment कीजिए कि जो network या internet के माध्यम से एक आपकी computer तक पहुश प्राप करने में hackers या दुर्बान आपकों software को रोकने में मदद करने की बात हो रही है तो यहाँ पर यह बात किसके बारे में कर रहा है firewall के बारे में बात कर रहा है आप antivirus नहीं करेंगे antivirus का answer नहीं होगा option A है यह इसका क्या हो जाएगा firewall correct answer हो जाएगा next I hope आप सभी को यह question समझ में आ रहे होंगे friends अगर आपको session पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को like करे और जादा से जादा friends अपने जो friend circle है उनके पीस में इस वीडियो को अविश्य सेर करे ताकि friends से उन student तक भी यह वीडियो पहुँच सके उनको भी friends इस exam के विश्पे उनको help मिल सके MS Word 2010 में format painter का उप्योग करके business part के प्रारुप की प्रतली पी बनाना चाते हैं तो किस shortcut keys का उप्योग करेंगे यानि इस format painter है इस format painter की shortcut keys की बात हो रही है तो जो format painter होता इसकी shortcut keys क्या होती है वो आप से execution के इंदर पूचा गया है totally देखे तो तो देखे औप्शन A पे लिखा हुआ control shift के साथ में C option B control alt के साथ में C control alt के साथ में F या कोई नहीं तो आप सभी को याद रखना है मेरे प्रेंट सर इसका correct answer क्या हो जाएगा control shift के साथ में C हो जाएगा option A पे लिखा हुआ है बिल्कुल इसका क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा आगे वाला question आप सभी की screen के सामने question number 6 के अंदर पूचा गया है windows 10 पर file अत्वा folder को lock करने में कौन सी application मदद कर सकती है आपको याद रखना है कि windows 10 होता है windows 10 में अगर file अत्वा folder को आप lock करना चाहते है तो कौन सी application मदद कर सकती है option A पे लिखा हुआ है windows defender option B kotana option C folder lock option D approach तो सभी तो मैंने कई बार इस question को class के अंदर भी बताया था आप सभी student को याद रखना है इसका correct answer क्या हो जाएगा folder lock हो जाएगा ये question वो है जो प्रेंट्स आपके exam में बिल्कुल ही देखने को मिल सकता है हर बार प्रेंट्स तो most important question की श्राणी में जो question आ रहे है उन सभी को आज मैंने इस model paper या इस class के अंदर समाहित करने की कोशिश की है आप सभी को याद रखना है इन question को आप ignore नहीं करेंगे ये question आपको exam के अंदर अच्छे marks लाने में काफी ज़्यादा मदद करेंगे question number 7 आपकी screen के सामने है question number 7 के अंदर क्या पूचा गया है सभी student इस question को आराम से पढ़ेंगे और सभी सोच समझ के answer देने की कोशिश करेंगे question number 7 जब कोई user खाली जग पर mouse ले जाता है तो वह hand के आकार का हो जाता है यानि आपके सामने सीधा सा याँ पर पूचा गया है कि नमने मैंसे जो विकल्प दे रखा है hyperlink, bookmark, cross reference या drop cap इन मैंसे ऐसा कौन सा विकल्प है जो friends के क्या करता है उसके ओपर अगर mouse ले जाता है तो वह hand के आकार का हो जाता है hand के आकार का means इस तरह से आपको जो इसका आकार mouse pointer का इस तरह से बदल जाता है ये friends किसके बारे में बात हो रही है तो आप सभी को याद रखना है जब भी किशी document के साथ में अन्य document को link किया जाता है तो link करने के बाद में hyperlink जैसे वाँ पे लागू हो जाता है तो hyperlink को खोलने के लिए आप link को खोलने के लिए जब mouse pointer उसको पर लेके जाएंगे तो mouse का pointer किस आकार में बदल जाएगा hand के आकार में बदल जाता है बुक मार्क, cross reference, hyperlink, drop cap ये सभी के से भी आपको कहां पे दिखाई देंगे insert menu के अंदर दिखाई देते हैं कहां पे दिखाई देते हैं ये सभी किस के पार्ट होता है insert menu के पार्ट होता है तो friends इसका correct answer क्या हो जाएगा? hyperlink हो जाएगा question number 8 आपकी screen के सामने है सभी student question को ध्यान से पढ़ेंगे और answer देने की कोशिस करेंगे क्या होगा question का answer question number 8 ISP का पूरा नाम friends कई बार मैंने class के अंदर बोला था ये फुल्परम आपकी exam में कई बार पूची चास होगी है यहाँ पे पूचा गया है ISP का पूरा नाम option A पे लिखा हुआ है internet service provider option B पे लिखा हुआ है international service provider option C पे लिखा हुआ है international security provider friends क्या होगा इसमें से correct answer आप सभी को याद रखना है comment करने के कोशिस करेंगे मेरे friends आप जितने आज comment करेंगे अपना score बताने के कोशिस कीजिए आपके correct होते हैं तो आपके इस्तिक कापी अच्छी है और friends अगर अच्छे marks के साथ में उत्रिण होना चाहते हैं तो आपका score कम से कम 30 से उपर होना चाहिए तो याँ पे correct answer क्या हो जाएगा option A पे लिखा हुआ है internet service provider हो जाएगा क्या हो जाएगा internet service provider हो जाएगा बिल्कुल जी हाँ मेरे पे लिखा हुआ है इसका correct answer हो जाएगा next आगे वाला question आपकी स्टिन के समक से कौन सा एप नागरिक मुद्दो को हल करने और समाधान परदान करने के लिए बनाया गया है I hope आप question को already जानते होंगे ये question आपके exam की दरश्टिछे कापी ही मैत्वपोन है तो इसका answer क्या होगा बताइए comment कीजिए option A पे लिखा हुआ है बामासा, option B पे लिखा हुआ E PDS, option C पे लिखा हुआ राजसंपर्क और option D पे लिखा हुआ E मित्रा, तो देखिए जो नागरीकों के मुद्दों को हल करने के लिए राजसान सरकार दौराज चलाएगा एक समाधान के लिए एप कौन सा है राजसंपर्क है इसे राजसंपर्क के उबर अगर आप शिकाई दर्श करना चाहते हैं तो आप 181 help line number का उप्योग भी कर्श रखते है मेरे प्रेंट्स इसका correct answer हो जाएगा option C राजसंपर्क हो जाएगा next बढ़ते हैं आगे वाले question के और सभी student question को द्यान से बढ़ेंगे answer देने की कोशिश करेंगे आप सभी को याद रखना है आप अपने इसाब से ऐसे परतेक लाइन को left और right margin के मद्य align करता है जो paragraph होता है मेरे फ्रेंट्स इस paragraph के अंदर परतेक लाइन को right और left दोनों साइड से same प्रेंट्स margin देके alignment कौन सा प्रेंट्स ऐसा हो जाएगा जो दोनों साइड के मद्य में align करेगा तो मैंने कई बार बोला हुआ है correct answer justify हो जाएगा इसे justify की shortcut कीज क्या होती है control के साथ में J होती है इसे center की क्या होती है control की साथ में क्या होती है E होती है क्या होती है control E किसकी होती है center की होती है align text differential left की control L होती है align text right की control R होती है यहाँ पर क्या पूछा गया लेफ्ट और राइट डौनों साइट से सहम मार्जिन देखे टेक्स्ट को मद्य में लाना justify की बात हो रही है इसकी sort quality control के साथ में J हो जाएगी option B यहाँ परे बिल्कुल friends correct answer हो जाएगा question ever next आपके screen के समक्स है सबी student question को द्यान से पढ़ेंगे और बताने की कोशिश करेंगे इसका answer क्या होगा जिन फाइलो और folder को आप हटाना चाहते हैं उसके लिए अरिस्ताई बंडारन कौन सा folder प्रदान करता है बहुती easy question है बट आपके exam के द्रश्टेशे कापी महतोपून question है किसी भी competitor exam को देते हो तो ये question आपके समग से कई न कई आपको देखने को अवेश्य मिला होगा या friends जितने भी exam आने वाले हैं उन सभी के लिए friends ये question कह सकते हैं कापी ही महतोपून है जिन फाइलो और folder को आप computer से हटाना चाहते हैं तो उसके लिए एसे friends कौन से विकल पे जहां पे आपके दोरा हटाएगी फाइलों को वो आइस्ता ही रूप से उसके अंदर भंडारन करके रखेगा तो आपके समग से option से calculator dust bin, recycle bin या new folder तो correct answer option C पे लिखा हुआ है recycle bin हो जाएगा अगर आप computer के अंदर कुछ file delete करते हो लेकिन किसके साथ करते हो shift के साथ में तो shift के साथ में delete करने पे वो file क्या होती है permanently delete हो जाती है recycle bin में आपको वो file नहीं मिलेगी आगे वाला question आपकी screen के समख सभी strength द्यान देंगे बताने की कोशिज करेंगे question का answer क्या होगा question number 12 निमन मैं से antivirus का उधारण नहीं है आज मैंने question वो सभी लिया है जो copy ister के भी है high level के भी है और एकदम medium से low level के भी है लेकिन हमारा उद्दिश से तो यह होना चीए कि आपके exam के relative कौन से question important है साए वो tough हो easy हो या middle ister का हो उन सभी को याद करते हुए जाना है ताके friends आपको कोई exam में doubt नहीं हो निमन मैं से antivirus का उधारण नहीं है notan, quick hill notan, net escape navigator cash per sky या quick hill तो यहाँ पर क्या पूछा गया इन मैं से कौन साइट antivirus का उधारण नहीं है तो देखिए notan होता है cash per sky होता है quick hill भी होता है लेकिन जो net escape navigator लिखा हुआ ना इतो web browser का उधारण यह क्या कहलाएगा web browser कहलाएगा यह कोई antivirus का उधारण नहीं है इसका correct answer में reference options B पे लिखा हुआ है यह क्या हो जाएगा इसका right answer हो जाएगा next आगे वाला question आप सभी की screen के समक्स है बताने की कोशिश कीजिए question number 13 इसका answer क्या होगा data point की वास्तिविक value क्या कहलाती है जो data point की वास्तिविक value होती है friends वास्तिविक value जो real value होती है उसको क्या का जाता है grid line, data labels, value axis या data series यह question आप underline कर दीजिए मेरे friends या तो question बनेगा किसका grid line का या फिर question किसका बन सकता है data label का इन दोनों को याद रखना है start element में दिखने वाली जो horizontally जो line होती है उन horizontally line को क्या कह जाता है grid line लेकिन इसके अंदर क्या पूचा गया है data point की वास्तिविक value पूचे तो data point की वास्तिविक value friends क्या कहलाएगी data labels कहलाएगी क्या कहलाएगी data labels कहलाएगी ये दोनों आप याद रखेंगे इसका correct answer क्या हो जाएगा option जो B पे लिखा हुआ है data labels हो जाएगा बट grid line भी आपको याद रखना है exam है इन दोनों में से मुझे लग रहा है अब की बार एक क्यूशन आपको याँ से अविश्य देखने को बिल सकता है आगे वाला क्यूशन आप सभी की screen के सामने क्यूशन का आप ही easy है friends कई बार मैंने model paper के अंदर डाला है लेकिन अंतिम दिनों की तेयारी होती है सब पर भारी वो friends बात आपको याद रखनी है कि आपने पहले क्यूशन भले ही पड़ा है बट exam के लिए मात्र एक दिन का आपके पास में समय है तो आज भूबी क्यूशन हम लेंगे और जितने भी model paper होंगे उनके अंदर वो क्यूशन सभी के समय वापिस repeat करने की कोशिस करेंगे जो हमने पहले अलरेडी बता दिये है बाई तरप के किशे अकेले अकसर को मिटाने के लिए कौन से कुझी का उप्योग किया चाता है बाई और से मिटाना चाहते हैं और दाई और से मिटाना साथ है जब दाई और से मिटाने की बात करें तो तो आप क्या करेंगे डिलीट करेंगे लेकिन यहाँ पे किसके और से हुई है बाई और से तो बाई और से आप याज रखना क्या हो जाएगा backspace हो जाएगा option जो ए पे लिखा हुआ है backspace इसका क्या हो जाएगा correct answer हो जाएगा जबकि दाई और से पूछ था आगर आपको तो दाई और से प्रेंट से आप correct answer किसको करते डिलीट को करते बिल्कुल I hope आप सभी को यह question समझ में आया होगा next बढ़ते हैं आगे वाले question की और answer देने की कोशिच करेंगे में रिफ्रेंस और अंत में ये भी अविश्य बताना comment करके कि आपके इस model paper से कितने question correct हो पा रहे है question number 15 आपकी screen के समझ से कौन सा device है जो analog signal को digital signal में परिवर्तित करता है internet connection का मेहतोपुन परकार जिसके अंदर आपको याद रखना है बात यहां पे हो रही है modem के बारे में बात किसकी हो रही है में रिफ्रेंट्स modem की हो रही है modulator demodulator इसका पूरा नाम होता है ये क्या करता है analog signal को digital signal में परिवर्तित करता है option जो B पे लिखा हुआ है ये ही इसका क्या हो जाएगा correct answer DSLA cable का परकार होता है ये भी internet connection के अंदर आता है digital subscriber line इसका क्या होता है पूरा नाम होता है ISP internet service provider जिसके मादियम से इंटरिनेट की सिवा परदान कर रहे है वो ISP यानि internet service provider कहलाता है wifi बिना वायर के मादियम से net truck के अंदर आप इस्थापना करना चाहते हैं internet की तो आप किसका उप्यों करेंगे wifi यानि wireless fidelity इसका क्या होता है पूरा नाम होता है आगे वाला question आप सभी की screen के समक्स है बताने की कोशिश करेंगे I hope आप question ये already जानते होंगे तो comment करके बताएंगे इसका answer क्या होगा कौन सी memory में data को बिजली जाने के signal से मिटाया जा सकता है यानि question को थोड़ा धान से समझता है question को कई बार exam में इंदर पूचा गया है इसके ज़ारा कि 16 question के इंदर क्या पूचा गया है कौन सी memory के data को बिजली के signal से मिटाया जा सकता है तो आपके समझ से DRAM PROM EPROM या EEPROM तो आप सभी को याद अठना है यह जो EEPROM लिखा हुआ है इसका पुरा नाम होता electrical, irisible, programmable, read only memory तो देखो electrical यानि बिजली की बात हो रही है तो जहाँ पे double E आ रहा है इसका मतलब electrical, irisible हो जाएगा तो यही इसका क्या हो जाएगा correct answer जबकि अगर आपको UV किर्णो की बात होती UV किर्णो से किसको मिटाया जा सकता तो आप आप EPROM करते only for एक बार ही आएगा जबकि बिजली के signal के अगर data मिटाने की बात हो रही है तो यहाँ पर डबल इ यानि electrical, irisible, programmable, read-only memory DRAM का पुरा नाम dynamic, random access, memory होता है PROM का पुरा नाम होता है programmable, read-only memory होता है next आगे वाला question आप सभी की screen के समक्स है question number 17 question के इंदर पूचा गया है Windows 10 में किसी भी object का screen shot लेने के लिए निमने मैं से किसका उप्योग किया जाता है question copy ही microphone है आप सभी student comment करेंगे Cortana, math input panel, snipping tools या window store तो इसका correct answer क्या हो जाएगा मैंने already आपको बता दिया है comment भी करने की कोशिश करेंगे इसका right answer क्या हो जाएगा snipping tools हो जाएगा यह कैसा विकलब होता है जो windows 10 या windows 7 के अंदर आपको screenshot लेने की सुविधा परदान करता है बढ़ेंगे आगे वाले question के और math input panel का मैंने पहले बोल दिया है यह mathematical problem को solve करता है Cortana क्या होता है voice power personal assistant होता है जो search box की तरह इस्तेमाल होता है windows store एक ऐसा tools होता है जिस परकार आप mobile में google play store का उप्यो करते हुए game software इत्यादी install कर सकता है इसी परकार windows 10 में एक ऐसा program कह सकता है जासे आप game या software इत्यादी install कर सकता है next आगे वाला question आप सभी student बताने की कोशिश करेंगे MS powerpoint में duplicate slide insert करने की shortcut कुणजी क्या है duplicate slide की बात हो रही है मेरे friends कई बार exam में शीदा शीदा पूचा गया है कि powerpoint में आप duplicate slide डालना चाहते हैं एक तो बात होती है new slide की किसकी बात होती है new slide की बात होती है तो यह तो मेरे क्याल से सभी को आता होगा जब new slide की बात हो तो new slide की तो क्या होती है Ctrl M होती है, क्या होती है, Ctrl M होती है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ, Ctrl D, Ctrl N, Ctrl M, या उफ्रुक्त मैं से कोई नहीं, तो duplicate slide की बात होती है, तो आपको Ctrl D याद रखना, क्या याद रखेंगे, Ctrl D, जबकि Ctrl N तो क्या होती है, यह तो new file की होती है, यह तो किसकी होती है, new file की shortcut की होती है new slide का पूछे तो control n नहीं करेंगे control m करेंगे तो control m यानि new slide control d यानि duplicate slide control n यानि new file new slide की control m होती है आगे वाला question आप सभी की screen के समक्स है आप सभी question को ध्यान फूर्वक पढ़ेंगे और answer बताने की कोशिश करेंगे windows 10 में brightness speaker volume battery status और wireless network या screen resolution यह जो भी आपके समक्स जो विकल्प दे रखे हैं इन आदिकी बात हो रही है इनके लिए आप किस options का परियोग करते हैं math input panel का word paid का windows mobility center का स्निपिंग tools का स्निपिंग tools तो screenshot लेने के लिए होता अभी मैंने center यहां पर विल्कुल see इसका क्या हो जाएगा correct answer हो जाएगा बढ़ेंगे आगे वाले question की और question number 20 आपकी screen के समक्स है कि paragraph को दाएं या बाएं margin से दूर ले जाने को खाली जगस अंदर बित करता है यानि जो documents होता है इस document के अंदर दाएं या बाएं margin से दूर ले जाने को फ्रेंट्स क्या का जाता है line spacing alignment indenting या bullet and number list तो यह तो संक्या के आगे फ्रेंट्स आप number या bullet देने के लिए होता है alignment चार परकार के होता है left right center justify के और रखना line spacing लाइनों के भी इसका space maintain करता है तो इसका correct answer क्या हो जाएगा indenting हो जाएगा paragraph को दाएं या बाएं मातियं से दूर ले जाने को indenting के मातियम से संद्रभित करते हैं पहली line को चोड़के बागी सभी line को आगे बढ़ाना ओप्रेंट्स क्या कलाता है आप सभी को hanging indent कलाता वह क्या कलाएगा hanging indent कलाएगा पहली line को चोड़के बागी सभी line को increase करना देखो indenting के दर दू option मिलेंगे आपको increase indent मिलेगा एक तो क्या मिलेगा आपको increase & indent मिलेगा और एक आपको क्या मिलता है decrease decrease indent यहाद रखना आपको एक्जाम की दरश्पी मेहथव पूर्ण के समसे बताने की कोशिश कीजिए I hope आपको मैंने कई बार ये model पपर में डाला है तो right answer देने की कोशिश करेंगे निमने मैंसे कौन सा operating system multitasking को वास्तवों में लागू नहीं करता है multitasking यानि ये की समय में बहुत सारा कारियर कौन से windows के इंदर नहीं किया जा सकता windows 98, windows NT, MS-DOS या windows XP तो मैंने कई बार बोला हुआ है कि ये जो MS-DOS होता है ये ऐसा operating system होता है जो multitasking को वास्तवों में लागू नहीं करता है option C पे लिखा हुआ है MS-DOS Microsoft disk operating system इसका क्या होता है पूरा नाम होता है आगे वाला question आप सभी की screen के समक से निम्नमैस से handheld device के फरकार नहीं है नहीं है पूचा गया है आपको भी याद रखना है कि निम्नमैस से ऐसा कौन सा विकल पर जो handheld device की screen में नहीं आता है features phone, smartphone, tablet ये आप सभी अपने हतेली में रखते हुए आसानी से इसको use कर सकते है जबकि laptop होता है ये laptop, आप सभी को याद रखना है handheld की स्रेणी में नहीं आएगा क्योंकि laptop device बड़ा होता है और प्रेंट से एक ही हाथ के दूर आप आसानी से इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं अपने हतेली के उपर रखते हुए जो आइस्तेमाल करते हो phone हो गया, smartphone हो गया tablet हो गया, feature phone जो भी आपके समक्स options है, इन सभी को आप handheld device की स्रेणी में रखेंगे आगे वाला question आप सभी की sprint के समक्स है question number 23 और पूचा जा रहा है hot spot के लिए किस connectivity की आप सेकता होती है option A, Wi-Fi की option B, Bluetooth की option C, infrared की तो I hope आप सभी रोजाना इसका इस्तेमाल करते होंगे, आप सभी को याद रखना है कि hot spot के लिए दूसरे mobile में किसकी connectivity की आप सकता होगी Wi-Fi, यानि एक device के मादियम से अगर आप hot spot सुरू करते हैं, तो दूसरे के अंदर इसका internet लाब लेने के लिए इसमें Wi-Fi का इस्तेमाल करना पड़ेगा Option A, यान से क्या हो जाएगा correct answer हो जाएगा बढ़ेंगे आगे वाले question की और GPS का पूरा नाम बताईए देखे प्रेंट्स, आज मैंने सभी question इसमें important सामिल किये हैं, आपके exam के लिए मात्र एक से दूद दिन का time है अब भी प्रेंट्स आप नए हैं तो आप आज से ही channel के साथ में जूट जाएए जितने भी 5-6, 10-12 जो भी model paper आपको करवाए है उनको देखे और आने वाले class को only और एक दिन के लिए देख ले, निचेती दावा करता है अच्छे marks के साथ में आप उत्रिन होंगे GPS का पूरा नाम बताईए देखिए geographical जियोग्राफिकल देखिए क्या लिखा हुआ geographical penetration system नहीं global positioning system तो GPS का पूचा गया है याप जियोग्राफिकल नहीं बोलेंगे geographical तो आपको यादेगे GIS का पूरा नाम में G का आता है यादे GIS का पूरा नाम पूचे तो geographical information system बोलते है यहाँ पे तो क्या लिखा हुआ है GPS तो यहाँ पे क्या हो जाएगा global positioning system option B पे लिखा हुआ है इसका क्या हो जाएगा पूरा नाम हो जाएगा next बढ़ते हैं आगे वाले question की और आप सभी की screen के समख से PNR इस्ततिक tracking से क्या अर्थ है आलानकि यह आपको question आ रहा होगा आप समझ रहोंगे यह question हमें आ रहे वापिस क्यों करवा रहे बट अभी हमारा target यह है कि आपको exam में वो question सभी के सभी एकदम मूख जबान याद करवाना जो आपके exam के लिए बन सकते हैं इसलिए अब आप यह mind से निकाल दीजिए कि यह question वापिस आ गया है अभी तो आपको इतना याद रखना कि यह question वापिस आ रहे ना वो आपकी exam के लिए copy ही मैत्वपूर्ण है इसलिए हम उनको repeat कर रहे है PNR इस्तति ट्रेक्टिंग से क्या आज यह है आप सभी को याद रखना है आधार कार्ड की इस्तति पता लगाने के लिए नहीं second pen कार्ड की इस्तति का पता लगाने के लिए इस्तिमाल किया जाता यह भी नहीं होगा तो आपको याद रखना है कि टिकट की इस्तति साए IRC-TC की हो या RSR-TC की हो तो आप सभी को याद रखना है कि जो टिकट होता है रेलवे टिकट उन रेलवे टिकट की इंक्वारी के लिए आपको जो एक नंबर दिया जाता है उनको क्या का जाएगा पैसेंजर नेम रिकोर्ड का जाएगा क्या का जाएगा पैसेंजर नेम रिकोर्ड का जाएगा पैसेंजर नेम रिकोर्ड ये क्या करता है टिकट की इस्तति पता लगाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे वाले क्यूशन की और सब विश्वा क्यूशन है E-Governance से क्या तातपरी है E-Governance से आप क्या समझते हो तो मैंने कई बार बोला हुआ कि E-Mitra की बात करे E-Walt की बात करे E-Wallet की बात करे E-Mitra के अलबा E-Commerce की बात करे इन सभी में E का मतलब electronic होता है तो या से इसका answer मिल जाएगा electronic governance हो जाएगा option A पे लिखा हुआ है इसका correct answer हो जाएगा नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे वाले क्यूशन की और 27 देखे प्रेंट्स कापिशार इस्ट्रेंट हमारे साथ regular जूटते हैं मुझे अभी प्रेंट्स उम्मीद लग रही है कि आप लोग में से कापी सारे इस्ट्रेंट है जो 90 से cross करेंगे तो प्रेंट्स आप हमारे रिश्वास के ओपर खरा उतरना हम प्रेंट्स आपके लिए वो सारे क्यूशन और भी प्रेंट्स जितने भी मॉडल पर या पिर जितने भी आपके समक्स वीडियो पेस करेंगे उन सभी में प्रेंट्स एक भी क्यूशन ऐसा नहीं रखना चाहते हैं जो आपके एक्जाम में दीखे तो आप सभी को याद रखना है कि सभी क्यूशन वो आ जाएंगे जो हमारे क्लास के मादेंट्स आपको बताए जा रहे हैं आप इन क्यूशन को अच्छे से थोड़ा याद रखना की कोशिश करना जो तो प्रेंट्स एक्जाम में कंफ्यूश नहीं होना है आपको याद रखना पासिंग मार्क के लिए सउदा क्यूशन राइट करने पड़ेंगे लेकिन हमें सउदा के प्रोशन रहना है अटेंट्स तो सभी करने है और 90 से उपर भी बनाना है तो प्रेंट्स सउदा वाला आपके मायन से निकाल देज़े लेकिन पास होने के लिए कम से कम सउदा क्यूशन तो करेक्ट होने आपको जरूरी हो जाएंगे गलत यूगमा की पैसान कीजिए राज इसाइन कस्टमाईज QR और फोटो सक्सम पड़नाली हस्ताक सर है तो ये तो इसका करेक्ट है और आपसन B राज एम तो एंटरप्राइज विब कंटेंट प्लेटफॉर्म ये बिल्कुल करेक्ट है ऑपसन D रास GPS मोनिटरिंग और बायोमेट्रिक उपस्थित पढ़नाली रास हो जाएगी तो आप सभी को याद रखना है मेरे फ्रेंड्स कि इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा जो कौन सा इसमें मैच नहीं कर रहा है तो ऑपसन जो B पे लिखा हुआ ये मैच नहीं कर रहा है क्योंकि G.I.S होता है न ये G.I.S तो राज दरह हो जाएगा क्या हो जाएगा राज दरह होता है न जो राज दरह राजिस्तान संपर का चरण नहीं है, राजिस्तान संपर का चरण इसमें से कौन सा नहीं है, क्यूशन कापी easy है, कई बार repeat हो रहा है, आप सभी को याद रहना है, क्यूशन आपको हुब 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 देखने को मिलेंगे, options भी send होने की कापी कम संभावना है, तो registration होता है, moderation बी होता है, allocation भी होता है, लेकिन स्कूटरी नाइजेशन ये इसके अंदर नहीं होता है, जब आप राजिस्तान संपर के ओपर चिकायत दर्ज करते हैं, तो ये तिनों विकल्प इसमें होता है, लेकिन ये एक options दिया हुआ, ये नहीं होता है, इसके लाव और भी इसमें हो बताईए, कई बार most important question है, पर तिक model पर दूर से तीन दिन के बाद में अविश्चे में ये question को repeat किया होगा, तो आप भी याद रखिए, question आपके exam में बन सकता है, massive online open course हो जाएगा, इसका correct answer क्या हो जाएगा, option A, massive online open course हो जाएगा, एक e-learning platform की स्राणिम आता है, जहां से प आगे वाला question, जैसे mock के अंदर क्या बोलेंगे, course रहरा होता है, Udacity होता है, Khan Academy होता है, ठीके पर इस तरह से options दो आपको दिखते हैं, जो online study platform है, वो सारे mock के उधारन है, आगे वाला question, question number 30, आपकी screen के समक्स है, बताने की कोशिश करेंगे, राजस्तान सरकार द्वारा, launch क आगया, cloud-based storage समाधान कौन सा है, तो देखिए, अभी मैंने बोला था, cloud-based की बात हो रही है, cloud-based की बात हो रही है, तो आपको याद रगना है, राज-E ग्यान तो होगा नहीं, RPSC तो एक कर, श्रीवा चेन की प्रेंच क्या होती है, एक चायट होती है, राज-E साइन, यह हस्ताकसर पढ़ना लिए होती है, तो यहाँ पे पीछे क्या बचा, आप सभी को याद रगना है, राज-E वॉल्ट होता है, यह राज-साइन सरकार द्वरा, चलित क्या कह सकते है, cloud-based storage कह सकते है, options, यहाँ पे क्या हो जाएगा correct, B पे लिखा हुआ है, यह इसका answer correct माना ज पे लिखाम में यह बिल्कुल आपको बिना प्रेंच options सेंज हुए भी मिल सकते है, ऐसे question आज मैंने इस moral paper के अंदर लिए है, और सभी question को आप और यह याद रखे, Google Drive भी होता है, Microsoft OneDrive भी होता है, Dropbox भी होता है, means correct answer option C, option sorry D, उप्रवक्त सभी हो जाएगा, उप्रवक्त सभ यह वाला question आपकी screen के समक्स है, निमनलिकित में से, वह कौन सा cyber खत्रा है, जो आपके computer, जो आपके computer के उपर, जो system है ना, उनको overload करता है, और धीमा बनाने का कारिय करता है, malware tizing, spyware, denial of services, या session of foreign, तो मैंने class के अंदर भी कई बार बोला है, और SME कई बार model paper के इस question को डाला है, ज्यादा time इसके उपर नहीं डालें देंगे, denial of services जब बात हो, तो आपको एक ही आपर point याद रखना, जब computer को overload करने की बात हो ना, तो overload friends करने की बात होते ही, आपके mind में एक idea होना चीए बात किसकी हो रही है, denial of services की बात हो रही है, spyware क्या कारिय करता है, user के द्वारा किये गए कारियों के उपर निगरानी करता है, और जांसुसी करता है कि बरतमान में इस computer में user क्या क्या कारिय कर रहा है, तो ये spyware के अंदर आता है, आगे वाला question, आप सभी की strength के समख, किस परकार की धारा, विश्वास गहत का अपराज से समन्दित है, निमनलिकित में से, इन में से ऐसे कौन सी धारा है, जो विश्वास गहत का अपराज से समन्दित है, तो option A पर लिका हुआ है, धारा 607, धारा 605, धारा 6020 या धारा 608, तो विश्वास गहत का अपराज जब बात हो, तो यहां पर बात धारा 607 की हो रही है, किस की हो रही है, 607 की हो रही है, औ तो बोगस वेबसाइट साइबर धोकादड़ी यह जब यह आपको नाम दिखे तो आप क्या करेंगे धारा 420 करेंगे यह क्यूशन आपके एक्जाम की दरश्रिशे दोनों के दोनों मैंने बता यह इंपोर्टेंट है आगे वाला क्यूशन आप सभी की स्क्रेंट के समक्स है 34 और आप सभी को बताना है कमेंट कीजिए कमेंट के दोरा इसका आंसर देंगे राइट कमेंट के दोरा एक कम्पुटर का बैसिक यूजर अकाउंट जिस पर अभी भाविक के नियंतरन रखा जाता है मैंने 10 से 15 बार इस क्यूशन को बार बार बोला होगा अभी मेरी क्याल का नाम दिखते ही आप क्या करेंगे स्टंडर्ड अकाउंट करेंगे जबकि विशेश नाम दिखे यानि ऐसा पूछे कि विशेश यूजर अकाउंट तो विशेश यूजर अकाउंट के लिए आप क्या करेंगे यहां पे किसको करेंगे एड्मिनिस्ट्रेटर को करेंगे ये दो परकार के computer के account होता है administrator और standard होता है next और इस model paper का सबसे अंतिम question I hope इस session को आप right comment के दोरा पूरा करेंगे question number 35 आपकी screen के समक्स है निमनलिकित में से कौन सा एक outlook account का परकार नहीं है ये friends आपको याद रखना है क्या पूचा गया है नहीं है तो आपको याद रखना है मैंने class के अंदर कई बार बोला था Microsoft actions होता है POP3 भी होता है और IMAP भी होता है लेकित standard है ये outlook का account का परकार नहीं है तो मैं अभी तो बोलागे किसका होता है computer के अंदर user account का परकार होता है ना कि ये outlook account तो देखें Microsoft actions ये भी होता है जो वैपर setting में काम आता है POP3 ये भी होता है जो email नीजी email को download करने के लिए काम आता है और IMAP यानि internet message access protocol ये भी एक क्या होता है outlook account का परकार होता है POP का पूरा नाम क्या होता है post office protocol IMAP का पूरा नाम क्या होता है internet message access protocol होता है तो I hope ये प्रेंट सभी के सभी question आपके समने में आज रख रहा हो इन सभी question को प्रेंट से आपने अच्छे से समझा होगा I hope आप सभी को वीडियो का भी पसंद आया होगा और प्रेंट से exam के लिए सभी student को best of luck संद्या computer के दोड़ा जितने भी model paper करवाए गए है उन सभी model paper को आपने अच्छा प्यार दिया इन question को आप चाओ तो वापिश repeat भी कर सकते हैं और आज के बाद में जितने भी classes आपके लिए आ रही है इस channel के माद्यम से उन सभी class को जल्दी जल्दी quickly आप revision के रूप में देखेंगे मेरी subjects आप कापिशार student के 96 cross percentage बनेंगे exam के बाद में अवश्य बताना answer की के उपर कि आपके कितने चारे question right हो रहे है तो friends मिलेंगे एक और अन्य वीडियो के साथ में तब तके लिए जय हैंद बंदे मात्रम जय बारत all the best